So what's up guys, my name is Imtiaz and welcome to my Apple Pro YouTube channel. दोस्तों काफ़ी comments है iPhone 11 से Related. काफ़ी लोग जो है iPhone 11 परचेज करना चाहते हैं, लेकिन वो काफ़ी कंफ्यूज है कि iPhone 11 में जो है 5G support करेगा या नहीं। आज की इस video में हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले। उससे पहले अगर Channel पे नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज की इस video का हमने लाइक टारगेट रखा है 50 लाइक्स। उम्मीद है कि इस 50 लाइक टारगेट को आप पूरा कर देंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करे आज की इस video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं हमको 5G technology India में कब मिलेगी। जियो ने दोस्तों अनाउंस कर दिया कि 2021 में जो जो है अपना 5G launch करेगा, लेकिन दोस्तों हमको क्या स्टेबल होगा 2021 में ही। अभी हमको जो है 4G ही जो है सही तरह से नहीं चलता, लेकिन जियो जो है 5G technology launch करने वाला है। आप ही बताइए दोस्तों हमको क्या 4G technology जो अभी चल रही है क्या स्टेबल है अभी इंडिया में? वही सही तरह से नहीं चलती है दोस्तों, क्या जो 5G technology क्या चलेगी? हमको एक या दो साल तीन साल तक जो 5G हमको सपोर्ट नहीं करेगी, मतलब स्टेबल नहीं होगी। उस चीज़ को हम अभी जो परचेस करके क्या फ़ायदा। हम अगर इस चीज़ के लिए अगर एक्स्ट्रा देना तो काफ़ी हम जो है नुकसान में रहेंगे दोस्तों। हमको तीन साल तक जो है 5G technology India में स्टेबल नहीं होगी। अभी दोस्तों जो है 4G की स्पीड सही नहीं आ रही तो 5G की स्पीड क्या आएगी। अब दोस्तों बात करते हैं कि हमको iPhone 11 परचेस करना चाहिए। देखिए दोस्तों काफ़ी लोग जो है अपना फ़ोन जो है दो या तीन साल इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद में जो अपग्रेड करते हैं, उनके लिए जो है ये फ़ोन iPhone 11 सही रहेगा। काफ़ी आपको जो है आपको जो पैसे भी बच जाएंगे और जो आपको iPhone 11 भी मिल जाएगा। और थोड़े तो कुछ लोग जो है ऐसे भी है चलो अपना लॉन्ग टर्म तक अपना फ़ोन इस्तेमाल करते चार पाँच साल तक। अगर आपका बजट iPhone 12 लेने का दोस्तों आप जो iPhone 12 ले लीजिए, आपको एक फ्यूचर प्रूफ फ़ोन मिल जाएगा। आप दोस्तों उसमें आपको 5G technology मिल जाएगी और iPhone 11 से आपको अच्छा प्रोसेसर मिलेगा, ए फोर्टीन बैलेंस चिपसेट मिलेगी और साथ में आपको ओलेड डिस्प्ले भी मिलेगा iPhone 12 में। तो मेरा कहने का मतलब ये दोस्तों, अगर आप जो iPhone 11 अभी लेंगे तो आपको जो है कोई भी नुकसान नहीं होगा, आप जो फायदे में रहेंगे। अगर आप अभी बाई करना चाहते हैं iPhone 11, थोड़ा सा वेट कर लीजिए iPhone 12 launch होने का। आपको जो है प्राइस कट भी मिलेगा iPhone 11 पे और काफ़ी अच्छा फ़ोन रहेगा iPhone 11। अगर जिसका बजट iPhone 12 लेने का होगा जो है डेफिनेटली आप iPhone 12 लीजिए, आपको कोई भी जो है परेशानी नहीं होगी उस फ़ोन में। अगर दोस्तों आपकी जगह अगर मैं होता तो जो है iPhone 11 परचेस करता, क्योंकि दोस्तों आपको एक वैल्यू फॉर मनी मिल रहा है और अच्छे प्राइस पॉइंट में आपको iPhone 11 मिल रहा है। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। उम्मीद है कि video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके मन में कोई भी डाउट हो तो मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलता हूँ आपको अगली video में।